भारत के सभी राज्यों की खबर खबर SNS News चनल पर खबर जो आपको रखे सब से आगे नमस्कार मैं विशाल पड़ेल खबर SNS टीवी में एक बार फिर से आपका स्वागत है आई ले चलते हैं उप्तर पड़ेश की कुछ खास खबरों क्यों और दिखाते हैं आशिश सिंग की यह खाशिपूर लोगसभा मशली सहर में निवास करते हैं एक बार फिर से जो यहां के बर्तमान सांसा थे बीपी सरोज उनको फिर से एक बार मौका मिला है कितना विकास हुआ लोगसभा मशली सहर में और खासकर हम बात करते हैं कि यह गड़बंधन को लेके 400 पार का नारा दिया जा रहा है जी मशली सहर में बहुत विकास हुआ है तमाम कारे से हैं जो जरूरी थे वो हुए हैं और हमारी पार्टी अपना दल्यस का भाजपा के साथ 2014 से लगातार गड़बंधन रहा है हमारी मुखिया मन्य अन्पिया पटेल जी हमेशा बीजेपी साथ गड़बंधन में मजबूत के साथ रिजल्ट दिये हैं और हम जो है कि उसका परड़ाम आपने देखा है और इस बार भी हम लोग पूरे संग्ठन की लोग अपना दल के सभी कारकरता मजबूती के साथ मिल जूल करके अपना दल भातिजनता पार्टी गड़बंधन को मजबूत बनाएंगे और चुनाओ जीतने का कारे कर रही है खासकर हम बात करते हैं मनियाहों विधान सभा की लगातार मनियाहों विधान सभा एक अपना दल की यसकी परागत सीप मानी जा रही है लगातार दूसरी बार विधायक है क्या कहना चाहेंगे आप मनियाहों को लेकर जी मनियाहों में हमार लिए और देखा जाए तो काफी प्राफी विधान सभा इसके अंतरगात आते हैं जिसमें अगर हम बात करते हैं पिछले 2019 लोग सभा चुनाओ पे नजए डालें तो फिंद्रा में 116 मत मिला था और हम बात करते हैं मनियाहों विधान सभा ची तो एक लाख साफ धर मत मिला था इस बार क्या लख रहेगा इस बार पिछली बार के पेच्छा और अच्छा लख रहेगा और हम लोग कोसिस करेंगे कि ज़्यादा ज़्यादा मजबूत मनियाहों में दीखें और रिजल जो भी होगा वो सब सामने रहेगा अच्छा रहेगा जी बिलकुल देखा जा तो त कि आपने काम किया हुआ है और क्या कहना चाहेंगे इस अपना दल्यस के कार करता हूं और को क्या मैसेज देना तहेंगे हम हम सभी कार करता हूं जो भी रिजल्ट रहें गडबंधन का बहुत है एच्छा रिजल्ट मिले तो बिल्कुल देखिए हमारे साथ जूरे हुए थे अपना दल्यस के युवामेंच के प्रतिशन सी उदर परताब पतेल जी और ऐसे ही हमारे साथ आप बने रहें ख़बर SNS TV न्यूज चैनल के साथ